एक रोगी रात में नहीं सोएगा, एक भोगी रात में नहीं सोएगा और एक योगी भी रात में नहीं सोएगा क्यूंकि उसके लिए भी रात बहुत सहायक होती है रोशनी आपको हर चीज अलग-अलग करके दिखाती है, मान लीजे लाइट चली गई रात में कुछ ऐसा है कि सीमाएं थोड़ी धुंदली हो जाती है तो योग के लिए, सेक्शुालिटी के लिए, दोस्ती, नस्दीकिया, पढ़ाई, फोकस इन सभी चीजों के लिए रात जादा सहायक लगती है तीन तरह के लोग होते हैं जो रात में नहीं सोते एक रोगी रात में नहीं सोता रोगी का मतलब है बीमार इंसान क्योंकि वो सो नहीं पाता एक भोगी रात में नहीं सोता एक सुख खोजने वाला रात में नहीं सोता क्योंकि उसके कामों के लिए रात मददगार होती है एक योगी भी रात में नहीं सोता क्योंकि उसके लिए भी रात बहुत सहायक होती है आप इन में से क्या हैं आप तै कर सकती हैं मैं कुछ नहीं कहूंगा रात में क्या खास होता है देखी रोश्नी हमारे लिए रोश्नी इसलिए कीमती है क्योंकि हमारी आँखें एक खास तरह से बनी हुई है रोशनी आपको हर चीज अलग-अलग करके दिखाती है देखिए अभी क्यूंकि यहां रोशनी है मैं इस इंसान को, इस इंसान को, इस इंसान को, इस इंसान को देख सकता हूं मान लीजे लाइट चली गई और अंधिरा हो गया मैं बस लोगों के जुंड को देख पाऊंगा मैं इस इंसान को इस इंसान को इस इंसान को नहीं देख पाऊंगा तो रात में कुछ ऐसा है कि रात में सीमाएं थोड़ी धुंदली हो जाती है तो योग के लिए, सुक्षालिटी के लिए, दोस्ती के लिए, नजदी किया, पढ़ाई, फोकस, इन सभी चीजों के लिए रात जादा सहायक लगती है क्योंकि रात में आपके और दूसरे के बीच का अंतर कम हो जाता है सिर्फ इसलिए, क्योंकि हमारी आँखें इस तरह से काम करती है जहां रोश्नी ना हो, वहां हमारे अनुभव में हर चीज मिलकर एक हो जाती है तो एक योगी, एक भोगी और एक रोगी, ये तीनों रात का इस्तिमाल करते हैं आप भी इसका इस्तिमाल कर सकती हैं इसमें कोई समस्या नहीं है, जब तक कि आप क्लास में सोती नहों अगर आप क्लास में नहीं सोती तो ये चलेगा, इसमें कुछ गलत नहीं है लेकिन आप इसे आजमा कर देखिए, क्या मैं कुछ साजा कर सकता हूँ? मैं कुछ ऐसा था जब मैं सोता था मेरा स्कूल आम तौर पर सुबह साड़े आट का होता था सिक्स फॉर्टी फाइव से मेरी मां और मेरी बहने मुझे जगाना शुरू कर देती थी बहुत सी चीजें करनी परती थी वे मुझे बिस्तर पर उठा कर बैठा देती थी वे आकर मेरी बाह मरोणती थी, ये करती थी, वो करती थी, मेरी माँ ये नर्मी से करती थी, मेरी बहने सकती से करती थी फिर वे मुझे खीचती थी और मेरी माँ टूथब्रश में टूथपेस लाकर मुझे दे देती थी, मैं उसे मुझे मुझे लाकर सो जाता था मैं मेरे कपड़े लाकर देती थी और कहती थी नहाने जाओ टाइम हो गया है मैं बातरूम के अंदर जाता और सो जाता अगर कोई मुझे ना उठाए तो मैं दिन में एक दो बजे तक एक पत्थर की तरह सोता था जाक कर करवटे नहीं बदलता था बस मुर्दे की तरह लेकिन मैंने बारा साल की उम्र में योग करना शुरू किया शायद आठ या नौ महिनों के बाद उसके बाद चाहे जिस भी जगा पर होने पर चाहे कहीं भी होने पर चाहे जो टाइम जोन हो, रोज मैं अलग टाइम जोन में होता हूं लेकिन मैं सुबह 3.35, 3.40 पर जाग जाता हूं क्योंकि उस वक्त प्रकृती में कुछ बदलाव होते हैं मेरा शरीर बस जाग जाता है अगर मैं चाहूं, मैं उटकर जो करना चाहूं कर सकता हूं अगर मैं न चाहूं, तो मैं थोड़ा और सो सकता हूं लेकिन शरीर हमेशा जाग जाता है तो आपको सिस्टम में थोड़ी समवेदन शीलता लानी होती है देखिए आप इस धर्ती के अंश हैं हाँ या ना कोई इंसान अपने बारे में कुछ भी बकवास सोचे लेकिन हम सब इस धर्ती से पॉप अप हुए हैं आपने कंप्यूटर स्क्रीन पर पॉप अप देखें पॉप अप हाँ आप बस पॉप अप हैं आप गायब हो जाएंगे आपको विश्वास नहीं होता कि आप चले जाएंगे हाँ मैं? मैं चला जाओंगा? हाँ वे सारे चतुर लोग अंगिनत लोग जो इस धर्ती पर आप से और मुझसे पहले घुमते थे वे अब कहा हैं? नामों निशान नहीं है सब मिट्टी हो गए क्या ऐसा नहीं है? क्या वे पॉपप नहीं थे? क्या आप पॉपप नहीं है? पुप पुप आपको लग सकता है कि आपका जीवन शानदार है वगेरा वगेरा जहां तक धर्ती का सवाल है वो बस अपनी मिट्टी को रिसाइकल कर रही है आपको उचालती है और फिर वापस खीच लेती है उचालती है और फिर खीच लेती है तो इस जरा से पॉप अप में एहम चीज और सबसे एहम चीज ये है कि आप अपने भीतर संवेदन शीलता लाएं ऐसी संवेदन शीलता कि जीवन का हर आयाम आपके अनुभव में आ जाए इससे पहले कि आप मर जाएं क्या ये महतुपूर नहीं है कि आप इस जीवन को हर संभव स्तर पर अनुभव करें है ना? है या ना? अनुभव का मतलब है लोग सोचते हैं हमें हर दिन पार्टी करना है नहीं नहीं एक ही चीज़ आप कितनी बार करेंगे इनसान के जीवन में खोजने के लिए बहुत कुछ है आपको समवेदन शील होना होगा समवेदन शील से मेरा मतलब है क्योंकि इस शब्द का एक गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाता है इस माइने में जब लोग कहते हैं अरे वो समवेदन शील है तो मतलब होता है वो जरा सी बात का बुरा मान जाएगी है ना आपके जीवन का समवेदन शील होना और आपके एहम का समवेदन शील होना दो अलग चीज़े हैं जीवन के समवेदनशील होने का मतलब है कि अगर आप इस हॉल में आते हैं, तो आप यहां मौझूद हर चीज का अनुभव करते हैं. आप से कुछ नहीं चुकता. अगर आप बाहर जाते हैं, तो आप किसी चीज से नहीं चुकते. जीवन के हर आयाम को आपके अनुभव में जाना चाहिए. एक बार ऐसा हुआ. शंकरन पिल्लई ने काम करवाने के लिए गधा खरीदा. जिस आदमी ने गधा बेचा, उसने कहा, देखो यह बहुत समवेदनशील गधा है. आप उसे पीट नहीं सकते, आप बुरे शब्द नहीं बोल सकते, आप गधे को गाली नहीं देते देते ठक गया हूँ. इन गधों से काम कराने के लिए मुझे हर रोज घटिया शब्द बोलने पड़ते हैं. मुझे समवेदनशील गधा अच्छा लगा और उसने गधे की समवेदनशीलता के लिए थोड़े जादा पेसे भी चुकाए और उसे घर ले आया. उसने ग करपया चलिए, कुछ नहीं हुआ. उसने घुटनों के बल बैटकर प्रार्थना की, कुछ नहीं हुआ. आपको उसे गाली नहीं देनी है, आपको उसे पीटना नहीं है. उसे कुछ समझ में नहीं आया, तो वो उस आदमी के पास वापस गया, जिसने गधा बेचा था. पर जोर से मारा. फिर उसने डंडा फेक दिया और कहा चलो. गधा पीछे चल दिया. शंकरन पिल्ले आग बबुला हो गया. और यह बेवकूफ तुमने कहा कि यह समवेधनशील गधा है. और जैसे तुमने इस जानवर को मारा है, मैंने अपने पूरे जीवन में किसी खीजना होगा. तो समवेधन शीलता विक्सित करने का मतलब है, कि अगर आप अपनी आखें बंद करें, तो आप जान जाएं कि चानद अभी के सावस्था में है, क्योंकि यह सब आपके शरीर में हो रहा है. हर दिनी आपके सिस्टम में जाहिर हो रहा है. क्या आपने ध्यान दिया है कि अगर पूनिमाया अमावस्या हो तो पूरा समुदर उचलता है, जवार भाटा आता है, है ना? आप कभी समुदर तरपर गए हैं या नहीं जाते हैं? आप जाते हैं, लहरें उठती हैं. पूरा समुदर उपर उठने की कोशिश कर रहा है. आ आपको लगता है कि कुछ नहीं उठता? यह उठता है. सूरा जो चंदरमा की हर स्थिती और कई चीजें जो धर्ती के साथ हो रही हैं, वो आपके साथ भी हो रही है. आपके जीवन को समवेदनशील बनना चाहिए. तब ही आप जानेंगे कि आपके जीवन के हर पहलू को कै समवेदनशील एहम मत बनाईए. अपने सामाजिक पहलू को समवेदनशील मत बनाईए. अगर आपके भीतर का जीवन समवेदनशील बन जाए और इस जीवन के साथ जो हो रहा है, अगर वो एक चीज़ आप जानते हैं, तो आप देखेंगे कि आपका GPS ON हो गया है. तब समवेदनशील बनना है. अभी हमने एक ऐसा मनोवज्यानिक धाचा विक्सित कर लिया है, जिसका जीवन से कोई लेना देना नहीं है. इसका थोड़ा सरोकार सामाजिक पहलू से है, पर जीवन से कोई लेना देना नहीं है.